सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आज आप सब सकुशल होंगे और herbal remedies में आप सभी का स्वागत। मित्रों, आज बात करेंगे कैस्टर की। Castor ऑयल तो आप सभी जानते होंगे, Ricinus_communis और Euphorbiaceae family का ये मेंबर है। आप इसमें फ्लावर्स भी देख रहे होंगे और इसके जो फ्रूट्स हैं उनको भी आप देख पा रहे होंगे। इसके जो फ्रूट होते हैं इसके अंदर इस तरह से इसके बीज निकलते हैं और बीजों से Castor ऑयल तैयार किया जाता है। इसके अंदर saponins, flavonoids, glycosides, alkaloidal compound पाए जाते हैं। फ्लेवोनॉइड्स में Apigenin और luteolin पाया जाता है। उनका हम अब मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ की चर्चा करेंगे। साथियों, यह प्लांट कफ और वात दोनों के शमन के लिए इस्तेमाल किया जाता है और यह हमारी इंटेस्टाइन को मृदुता देता है, कॉन्स्टिपेशन से हमें निजात दिलाता है। अब जानेंगे कि विधिवत किस तरह से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका उपयोग आप हाथी पाँव या फील पाँव या एलिफेंट जो फुट हो जाता है उसके लिए करेंगे तो इसका जो तेल निकलता है, इसके बीजों से जो तेल निकलता है उसमें आप हरड़ को भून लीजिए और गोमूत्र के साथ मिलाकर लेप करना चाहिए। sciatica भी आजकल बहुत कॉमन समस्या हो गई है। उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके तेल में गोमूत्र मिलाकर मालिश कीजिए। किसी भी प्रकार का वात जनित कोई शूल हो तो इसी के तेल को लेकर उसमें सूंठ पाउडर मिलाकर उसको सिद्ध कर लें और उस तेल से मालिश करना चाहिए। कटी शूल की समस्या हो तो हमें क्या करना चाहिए, इसी तेल की मालिश करनी चाहिए। वही sciatica में काम करता है, वही कटी शूल में कार्य करता है, क्योंकि ये दोनों वात जनित शूल हैं, उनको ये आसानी से कंट्रोल करता है। साथियों, इंटेस्टाइन के लिए तो आपको पता ही है कि ये मृदुता प्रदान करता है, पुराने से पुराने कॉन्स्टिपेशन को रिलीव करता है, बहुत सेफ कॉन्स्टिपेशन को सही करने वाला प्लांट है। इसका उपयोग आप typhoid, जो कि आंतरिक ज्वर भी होता है, ऐसे मरीजों के लिए इसको 50 से 100 एम एल सेवन करना चाहिए। खाली पेट सेवन करना ज़्यादा अच्छा रहता है। लेकिन कई बार इसके तेल में नोजेटिंग स्मेल आती है, जिसके कारण वोमिटिंग भी हो जाती है, तो उसके निराकरण के लिए आप इसमें थोड़ा सा अदरक का रस भी मिला लीजिए, तो आप इसको सहजता से पी भी सकते हैं। कोई फोड़ा फुंसी हो गया हो तो इसकी पत्थरों की पीस कर पुलटिस बना दीजिए, आसानी से फोड़ा जो है ठीक हो जाता है। इस प्रकार अगर एंटी अस्थमेटिक बात करूं मैं, asthma को सही करने में भी इसका उपयोग किया जाता है। ये एंटी अस्थमेटिक, एंटी हिस्टामिनिक होता है। क्या करता है, हमारी ब्लड के अंदर जो ब्लड सेल्स होती हैं, basophil सेल्स होती हैं, उसमें जो हिस्टामिन रिलीज़ होता है उसको ये इनहिबिट करता है। दूसरा, जो neutrophil सेल्स होती हैं उनसे जो Beta_glucuronidase release होता है उसको भी ये इनहिबिट करता है। और ये इनहिबिशन की जो क्षमता होती है इसमें पाए जाने वाले दो फ्लेवोनाइड Apigenin और luteolin के कारण होती है। ये विशेष गुणकारी प्लांट है। इसके पत्र, इसका तेल और इसकी जो मूल होती है उसका चूर्ण भी हम इस्तेमाल करते हैं। लेकिन एक ध्यान रखने वाली बात यह है कि लंबे समय तक इसका जो तेल होता है उसके अंदर एंटी फर्टिलिटी एक्टिविटी होती है, तो उससे हमें सावधानी से ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ नहीं भी करना चाहिए। एंटी फर्टिलिटी एक्टिविटी के कारण हमें इसका ओरल एडमिनिस्ट्रेशन लंबे समय तक नहीं करना चाहिए, लेकिन एक्सटर्नल एप्लीकेशन कर सकते हैं। बालों के लिए बहुत अच्छा होता है और त्वचा के ऊपर जो फंगल एक्टिविटी होती है उसको भी इनहिबिट करता है। एंटी फंगल एक्टिविटी भी इसके अंदर होती है। और इसका जो तेल होता है, अगर कुछ दिनों तक आप विरेचन के लिए इस्तेमाल करते हैं तो अच्छा ही है। इसके साथ साथ ये एंटी ulcer एक्टिविटी भी इसके अंदर होती है। ये गैस्ट्रिक मुकोसा जो हमारा होता है उसको स्ट्रेंथन करने का कार्य करता है और ulcer से हमें निजात दिलाता है। बस ध्यान ये रखना है, ओरल एडमिनिस्ट्रेशन ज़्यादा लंबे समय तक लेने से एंटी फर्टिलिटी एक्टिविटी शो करता है, नहीं तो आप इसको त्वचा के ऊपर लगाएंगे तो त्वचा की जो मॉइस्चर है वो बनी रहेगी। बालों के लिए बहुत अच्छा कार्य करता है, हेयर शाफ्ट को मजबूत करता है, बालों को झड़ने से रोकता है। इस तरह से ये बहुत सारे इसके गुण हैं, लेकिन हमें सेफ्टी का विशेष ध्यान रखना चाहिए। और आप सभी के जो अच्छे जो कमेंट्स हैं, सजेशंस हैं, हमें मिल रहे हैं, आप सभी का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है। इन्हीं बातों के साथ मैं अपनी भाषा को, अपनी वाणी को विराम देते हुए धन्यवाद।